अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ जो wallpaper होते हैं दीवारों पे लगने वाले 3D wallpaper वो शेयर करने वाला हूँ। ये मेरे पास बहुत सारे डिज़ाइन इसके पड़े हुए हैं, ये डिस्प्ले पे आ रहे हैं जी। ये मैं आप लोगों को दिखाने लगा हूँ। ये ऊपर नंबर भी लिखा हुआ है डिज़ाइन का। अगर आपको इनमें से कोई भी डिज़ाइन चाहिए हो तो आप मुझे कमेंट्स में डिज़ाइन नंबर भी सेंड कर सकते हैं और अपना ईमेल भी टाइप कीजिएगा ताकि थ्रू ईमेल आपको ये मैं सेंड कर सकूँ। इससे पहले भी मैंने आप लोगों के साथ काफ़ी सारे डिज़ाइन शेयर किए हैं जो इनसे मिलते जुलते ही हैं। इनकी रेजोल्यूशन हाई है, प्रिंटिंग में ये अच्छे से यूज़ होते हैं, इनका रिज़ल्ट बिल्कुल अच्छा आता है। ये सिंपल नेट से ली गई तस्वीरें नहीं है जो हम सिंपल यूज़ करते हैं, लो रेजोल्यूशन नहीं है। ये नीचे बॉर्डर लगे हुए हैं, ये आप चेंज भी कर सकते हैं, एडिटेबल हैं। ये जो बॉर्डर है इनको भी आप wallpaper के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ऊपर नंबर, डिज़ाइन नंबर आ रहे हैं। ये कुछ वुडन में है। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे हैं, मैं वो भी आप लोगों को दिखाता हूँ। इनकी एडजस्टमेंट जो दीवार का साइज़ होता है आप उसी हिसाब से अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं। इसका साइज़ चेंज कर सकते हैं, इसको जैसे चाहें आप उसी हिसाब से अपनी मर्ज़ी से इसको लगा सकते हैं। जब आप लोग इसको फ्लेक्स पे प्रिंट करते हैं तो इसका जो रिज़ल्ट है वो HD में आता है, अच्छा आता है। ये कुछ डिज़ाइन है, इसके अलावा और भी हैं, वो भी दिखाने लगा हूँ। इनमें से ये जो मैं आप लोगों को डिस्प्ले में दिखा रहा हूँ, इनमें से तकरीबन 12 से 14 डिज़ाइन जो हैं वो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। जो चैनल का डिस्क्रिप्शन है उसमें फ़ाइल का लिंक दिया होगा।
ये काफ़ी सारे डिज़ाइन थे जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुका हूँ। ये कुछ मेरे पास वुडन में है डिज़ाइन, जैसे ये वाला एक पीस है, इसको हम मतलब अपने हिसाब से इसको लगा सकते हैं। मैं आप लोगों को लगा के भी दिखा देता हूँ। इसी को लेते हैं कोरल में। अगर हमारे पास एक दीवार है वो है 15 बाई 10, इसका साइज़ हम कम करेंगे और इसको कॉपी कर देंगे। सेम इसी तरह से हम कंट्रोल are press करते जाएंगे तो ये एक्शन रिपीट होता जाता है। अब हमने इस साइड पे भी इसको कॉपी कर देना है, इसका साइज़ और छोटा कर देते हैं। पहले तो ये एक छोटा सा बॉक्स शो हो रहा था, लेकिन अब ये वही डिज़ाइन है, इसमें कोई कट नहीं आया, कोई इस तरह का फील नहीं हो रहा कि ये वाला डिज़ाइन जो है ये आप लोग इसको छोटा करके या अपनी मर्ज़ी से एडजस्ट करके नहीं लगा सकते। ये सारे मेरे पास CDR में हैं। तकरीबन मैंने 40 डिज़ाइन पे वर्क किया था, इसमें से मैं कुछ डिज़ाइन जो है वो आप लोगों के साथ आज शेयर करूँगा, बाकी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में होंगी। ये कुछ और मज़ीद डिज़ाइन है। ये वाला जो डिज़ाइन है ये नीचे जो हम बॉर्डर लगाते हैं दीवार पे, ये उसके काम आता है। ये बाकी सारे Wall के डिज़ाइन है। अच्छा, जो मैं आप लोगों को डिज़ाइन दिखा रहा हूँ इसमें सब पे नंबर नहीं राइट किया हुआ, डिज़ाइन नंबर नहीं राइट किया हुआ। अगर आप लोगों को डिज़ाइन नंबर जिन पे नहीं लिखा हुआ तो आप उसका स्क्रीनशॉट भी सेंड कर सकते हैं। ये मैंने वॉल्यूम के हिसाब से एडजस्ट किए हुए हैं, डिफरेंट वॉल्यूम बनाए हुए हैं। ये मेरे पास कुछ और डिज़ाइन है, ये मैंने जस्ट वैसे ही डाउनलोड किए हुए हैं, इनके अभी मैंने मतलब पूरा डिज़ाइन नहीं बनाया हुआ। इनमें से पहले आप इनको देख लें।
अगर इनमें से हमने कोई भी डिज़ाइन जो है वो Wall पे लगाना है तो उसको किस तरह से लगाएंगे वो भी मैं आप लोगों को बना के दिखा देता हूँ। ये वाला डिज़ाइन कॉपी करते हैं, ये 10 बाई 15 में ही लगाते हैं। इसको कॉपी किया, अब हमने इसको फिर कॉपी करना है और कंट्रोल are press कर देना है। तो ये हमारे पास एक डिज़ाइन बन गया। अगर हमने इसका साइज़ कम करना है तो हम इसको पकड़ेंगे, छोटा करेंगे और इसको एक कॉपी और कर देंगे इस तरह से। एक और डिज़ाइन लेते हैं, इसको हमने कैसे लगाना है, थोड़ा सा इसको छोटा करते हैं और इसको कॉपी कर लेते हैं। कहीं से नहीं पता चलता कि ये डिज़ाइन कहाँ से कट हुआ है, कहाँ से इसका पीस साथ अटैच किया गया। ये कंप्लीट एक ही डिज़ाइन शो होता है। इसको हम अपने हिसाब से, क्योंकि दीवारें एक जैसी नहीं होती, कोई कमरा बड़ा होता है कोई छोटा होता है, तो ये डिफरेंट प्लेसेस पे पेस्ट किए जाते हैं। वॉल्यूम 2 मैंने आप लोगों के साथ पहले शेयर किया, तो आज मैं आप लोगों के साथ वॉल्यूम 3 शेयर करूंगा। तो ये वाले सारे डिज़ाइन आप लोगों के साथ डिस्क्रिप्शन में जो लिंक होगा इससे आप ये वाले डिज़ाइन डाउनलोड कर सकते हैं। ये जो डिज़ाइन होंगे ये फुल HD में होंगे, फुल हाई रेजोल्यूशन में होंगे, इसका रिजल्ट कम नहीं होगा। और दूसरी बात, अगर आपको जो मैंने इतने सारे डिज़ाइन 100+ डिज़ाइन मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए हैं, उसमें से अगर आपको कोई और डिज़ाइन चाहिए हो तो आप हमें व्हाट्सएप पे टेक्स्ट कर सकते हैं, थ्रू ईमेल कर सकते हैं, नहीं तो डिज़ाइन और कमेंट्स में हमें जो आपकी ईमेल आईडी है वो टाइप कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।